हेलो दोस्तों, सो लास्ट वीक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। काफ़ी ज़्यादा जो न्यूज़ है, काफ़ी ज़्यादा करंट अफेयर के क्लिप्स हैं जो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़रूरी हैं, जो हमें देखनी है। और उससे पहले हम देख लेते हैं जो तुर्की के अंदर बहुत ज़्यादा बड़ा एक अर्थक्वेक आया है जिससे बहुत ज़्यादा कैजुअलिटी वहाँ पे हुई है। सो उसके बारे में भी जानना ज़रूरी है, तुर्की के बारे में जानना ज़रूरी है। सो हम देखते हैं तुर्की के बारे में। देखिए, जो तुर्की कंट्री है वो दो वाटर बॉडीज से उसको टच करती है, एक ब्लैक सी और एक ये यहाँ पे है मेडिटेरियन सी, ठीक है ना। दो वाटर बॉडीज को टच करता है तुर्की। काफी बार ये, ये एग्जामिनेशन में पूछा गया है तुर्की के बारे में, ठीक है, टच करता है। और तुर्की को एक जो कहते हैं ना, एक स्मॉल एपिटैप जो वर्ड यूज करते हैं हम इसके लिए, तुर्की को बोला, क्या बोला जाता है? तुर्की को बोला जाता है एशिया का मरीज, ठीक है ना। सो ये किसको बोला जाता है? तुर्की को बोला जाता है। उसके बाद देखते हैं एन ईस्टर्न क्वेश्चन, ये भी तुर्की के लिए यूज किया जाता है। ये एक्चुअली वर्ल्ड हिस्ट्री का टॉपिक है, लेकिन इसको हम ज्यादा इसके डीप में नहीं जाएंगे। उसके बाद देखिए जो दो, दो स्ट्रेट हैं जो काफी इंपॉर्टेंट है, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, ठीक है ना। सो यहाँ पे स्ट्रेट है Bosphorus, strait of Bosphorus, strait of Bosphorus. अब देखिए ये एक तो ब्लैक सी को, ब्लैक सी को किस वाटर बॉडी से जोड़ती है? ये इसका नाम है सी ऑफ मरमरा, ठीक है। तो आप कैसे याद रखेंगे? आप इसको ऐसे याद रखेंगे भाई बोस ने, जो बोस लोग होते हैं, देखिए पहले जो साउथ अफ्रीका के अंदर अपार्थाइड ऐसा कुछ बोला जाता था, ठीक है ना, उनके साथ भेदभाव किया जाता था। तो ब्लैक सी, ब्लैक लोगों को बोस है वो मारता था, तो मारा, ठीक है ना। तो सी ऑफ मरमरा किसको जोड़ता है? ओ जो सॉरी स्ट्रेट ऑफ जो बोस्फोरस वो किसको जोड़ती है? सी ऑफ मरमरा और ब्लैक सी को, ठीक है ना। उसके बाद देखिए ये मेडिटेरियन सी का इसी का ही पार्ट है एगन सी, ठीक है ना। इसको कौन सी स्ट्रेट जोड़ती है? इसको जोड़ती है कौन? Strait of Dardanelles, D A R D A, so maybe ये इसकी करेक्ट स्पेलिंग ना हो, पर उसको वो उसको बोलते हैं दार्दलीन्स, ठीक है। सो देखिए इसको आप कैसे याद रखेंगे कि भाई जो ईगन है तो गन, सो ऐसे होता है ना कि भाई थप्पड़ से नहीं गन से डर लगता है साहिब, तो ई गन, गन, गन से डर लगता है, ठीक है। तो अगर कोई गन से मारेगा तो मारा, तो ईगन सी और मारामरा सी को कौन सी स्ट्रेट जोड़ती है? दार्दलीन्स स्ट्रेट। सो हमने देखा तुर्की की लोकेशन देख ली, कौन सी वाटर बॉडीज है, और एक्चुअली एक ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है एसएससी के अंदर और एचएससी के अंदर भी पूछा गया है कि भाई जो तुर्की है वो किन दो वाटर बॉडीज उससे टच करती हैं, ठीक है। सो एक और जो क्वेश्चन यहाँ से बनता है, जो साइप्रस है, ठीक है ना, जो ये आइलैंड कंट्री है, ये किस सी के अंदर पाई जाती है? ये पाई जाती है मेडिटेरियन सी के अंदर। सो ये था तुर्की के बारे में। उसके बाद देखिए जो एनिमल वेलफेयर बोर्ड है उसने अपील की है लोगों से कि वो 14 फरवरी को as a cow hug day के रूप में बनाए, ठीक है ना। सो मे भी कई बार एचएससी का ये पैटर्न है वो इस टाइप के क्वेश्चन पूछ लेती है। सो ये काफी इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान में रखें, भाई मे बी इन फ्यूचर पूछ ले। देखिए इसकी हम डिटेल में नहीं जाएंगे क्यों किया क्यों नहीं, ठीक है। उसके बाद देखिए Grammy awards, Grammy awards announce कर दिए गए हैं, किसके द्वारा किए हैं? रिकॉर्डिंग एकेडमी ऑफ यूएस के द्वारा। काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हम हर वीडियो में डिस्कस करते हैं बॉडी जो उनको देती है, अवार्ड कंफर करती है, ठीक है ना। सो ये कौन से थे? सिक्सटी फिफ्थ ग्रैमी अवार्ड से। तो एचएससी का ये पैटर्न है, कभी वो ग्रैमी नहीं पूछे, क्या पता ये पूछ ले भाई सिक्सटी फिफ्थ अवार्ड्स, ठीक है ना। सो ये काफी बार जो previous years में ऐसा पूछा गया है। सो मेजर अवार्ड्स देख लेते हैं, album of the year just like that, ठीक है ना, किनको मिला है? बोनी रेट को, ठीक है ना। कौन सी album? Just like that. Record of the year about damn time by Lizzo, ठीक है ना। Song of the year just like that Bonnie Raitt, and the best new artist के लिए easy on me by Adele, ठीक है ना। सो इनको ये अवार्ड मिला है। उसके बाद देखिए इसके अंदर भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो बियॉन्से है उनको उन्होंने जीता है अपना थर्टी सेकेंड ग्रैमी अवार्ड, ठीक है ना। और जो रिकी केज है उन्होंने अपना थर्ड ग्रैमी अवार्ड मिला है। सो लास्ट टाइम भी उन्होंने जीता था। सो रिकी केज जिन्होंने थर्ड टाइम, और ये कहाँ से है? ये है इंडियन ओरिजिन के हैं और ये बेंगलुरु से बेस्ड है, ठीक है ना, बेंगलुरु से। सो काफी इंपॉर्टेंट है, इन्होंने अपना थर्ड अवार्ड जीता है, ठीक है ना। किस एल्बम के लिए? अपनी डिवाइन टाइड्स के लिए, ठीक है ना। तो काफी इंपॉर्टेंट है ये चीजें। सो अब देख लेते हैं इन डिटेल में। देखिए best song of the year किसको मिला है? Just like that by Bonnie Raitt को, ठीक है ना। बेस्ट पॉप सोलो परफॉर्मेंस के लिए renaissance by Beyonce. Best music urban album के लिए अनवेरानो सिंटी किसके लिए किनको मिला है? बैड बनी को। बेस्ट, ऐसे ही आप ये सारे डिटेल्स देख सकते हैं। जो मेजर थे वो मैंने आपको करा दिया है, ठीक है ना, चार अवार्ड्स। बाकी आपको ठीक है गो थ्रू जरूर होना है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि ये दो अवार्ड्स हैं, जैसे best country album a beautiful time won by Willie Nelson and best country song by till you can't, ठीक है ना। ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस, इस टाइप के, जैसे best country solo performance life forever. So आपको हर अवार्ड से गो थ्रू होना है, लेकिन याद कुछ एक रखने हैं। लेकिन अगर इन एग्जाम्स में आ जाता है बाय चांस तो आप उसको करने में वेल टू डू हो, ठीक है।
उसके बाद देखिए जो साउथ इंडिया का है फर्स्ट इंडस्ट्रियल कॉरिडोर प्रोजेक्ट है उसका इनॉग्रेट किया है पीएम इटसेल्फ नरेंद्र मोदी जी ने, ठीक है ना। Tumakuru industrial township, I hope ये ऐसे ही प्रोनाउंस होता हो। सो इसी के अंदर इंडिया की लार्जेस्ट, लार्जेस्ट जो चॉपर, लार्जेस्ट चॉपर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उसको भी इनॉग्रेट किया, कहां पे? तुमारकुरु के अंदर, ठीक है। अब हम देख लेते हैं नेशनल इंडस्ट्रियल कॉरिडोर प्रोग्राम। देखिए जो गति शक्ति, गति शक्ति मिशन है उसके अंदर जो गवर्नमेंट है उसने 11 नेशनल जो इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है उनको बनाने का प्लान बनाया है। और ये क्वेश्चन अक्सर आपने देखा होगा, डेफिनेटली देखा होगा हरियाणा के एचएससी के पर्सपेक्टिव से कि एचएससी से इन कॉरिडोरों में से दो गुजरते हैं, ठीक है। एक गुजरता है दिल्ली मुंबई कॉरिडोर, ठीक है, दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, ठीक है, और एक गुजरता है अमृतसर कोलकाता इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, ठीक है ना। ये देखिए यहां से हरियाणा से दो गुजरते हैं ऐसे, ठीक है, दिल्ली मुंबई और अमृतसर कोलकाता, ये एचएससी पूछ चुकी है ऑलरेडी, ठीक है ना। इसके बाद हम देख लेते हैं मुंबई से बेंगलुरु इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, बेंगलुरु से चेन्नई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, और बेंगलुरु से हैदराबाद इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, हैदराबाद से वरंगल, हैदराबाद से एक नागपुर और न्यू दिल्ली से नागपुर, ठीक है ना। उसके बाद अमृतसर से कोलकाता हमने देखा, और ये ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर है कोलकाता से विशाखापट्टनम, और विशाखापट्टनम से चेन्नई एक ये कॉरिडोर है, ठीक है ना। और कोच्चि टू बेंगलोर एक इंडस्ट्रियल कॉरिडोर ये है। तो ऐसे हमने देखा चेन्नई बेंगलुरु देख ली थी हमने, विशाखापट्टनम चेन्नई देख ली, देख लिया, ईस्ट कोस्ट देख लिया, हैदराबाद नागपुर, हैदराबाद वरंगल, हैदराबाद बेंगलुरु, बेंगलुरु मुंबई, और ये कोची वाया कोयम्बटूर ये हमने देख लिया, एंड दिल्ली नागपुर इंडस्ट्रियल कॉरिडोर ये वाला हमने देख लिया। तो टोटल 11 इंडस्ट्रियल कॉरिडोर गवर्नमेंट इसके अंदर बनाएगी और दो, दो इसके अंदर बनाएगी गवर्नमेंट मिलिट्री कॉरिडोर, ठीक है ना। सो ऐसे हमने देखा, एचएससी के पर्सपेक्टिव से देख लिया। देखिए एचएससी के पर्सपेक्टिव इतना सा था, ठीक है, लेकिन हमने पूरा का पूरा देख लिया इसके अंदर, ठीक है ना। सो टोटल 11 कॉरिडोर प्लान है। उसके बाद देखिए जोगिंदर शर्मा, ठीक है, इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है, कहां से? क्रिकेट से, ठीक है ना, retirement from all form of crickets. देखिए अब ये इंपॉर्टेंट क्यों जाता है, क्योंकि करंटली ये डीएसपी के पद पे तैनात है हरियाणा के अंदर, और ये हरियाणा से बिलोंग करते हैं, कहां से? रोहतक से, ठीक है ना। इनका जन्म कब हुआ था? 23 अक्टूबर 1983 को। काफी बार पूछती है एचएससी, एचएससी ने एक जो क्वेश्चन पूछा था एचएससी क्लर्क के अंदर, ये पूछा था साक्षी मलिक का बर्थडे, ठीक है ना, ऐसे ही इनका भी पूछ सकती है, जो काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। इन्होंने अपना डेब्यू किया था किसके खिलाफ? मध्य प्रदेश के अगेंस्ट, किसमें? 2002-3 की रणजी ट्रॉफी में, ठीक है ना। और डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते हैं ये हरियाणा से, ठीक है। ये कैप्टन थे कब? हरियाणा क्रिकेट टीम के, काफी इंपॉर्टेंट है। And selected in Indian team to play for the T twenty world cup cricket championship in South Africa, कब? 2007 में। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, कब? 2007 के अंदर। सो इंडियन क्रिकेट टीम को इन्होंने रिप्रेजेंट किया है तीन में, चार में, छह में और सात के अंदर, ठीक है ना। इंडिया की कहाँ पे चार ओडीआई में रिप्रेजेंट किया है और काफी टी ट्वेंटीज में। सो चेन्नई सुपर किंग्स के जो आईपीएल में उनके चेन्नई एज ए प्लेयर खेले हैं वो, और दो बार IPL winning Chennai Super Kings है उनका पार्ट थी 2010 में और 2011 में। काफी very very important star mark question, ठीक है ना। सो हमने देख लिया इस टाइप के क्वेश्चन। भाई जोगिंदर शर्मा किस स्पोर्ट से बिलोंग करते थे? वो करते थे क्रिकेट से, ठीक है ना, क्रिकेट से। और कहाँ पे? रोहतक हरियाणा के अंदर इनका जन्म हुआ था, ठीक है ना। सो काफी इंपॉर्टेंट था ये भी। अब एक स्कीम लॉन्च की है, मेरो रुख मेरो संतति, ठीक है, यानी plant a tree leave a legacy. So क्या है कि आजकल स्टूडेंट्स हैं या तो घर या फिर लाइब्रेरी, घर से लाइब्रेरी या लाइब्रेरी से घर, यही उनका रूटीन रहता है। उन्होंने लास्ट टाइम, उन्होंने क्या, आपने भी लास्ट टाइम कब ट्री प्लांट किया था? जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं कि लास्ट टाइम आपने कब ट्री प्लांट किया था। सो काफी इंपॉर्टेंट है, इसको हम साइड में रख रहे हैं इन चीजों को, जो कि आने वाले टाइम में बहुत ही ज्यादा अपने को उसका हर्जाना भुगतना पड़ेगा। सो किन्होंने इसको लॉन्च किया है? सिक्किम के सीएम ने इन्होंने लॉन्च किया, या फिर ये आ सकती है भाई ये स्कीम कहां से, किस स्टेट से लॉन्च की गई है, ठीक है। उसके बाद निसार, निसार एक सैटेलाइट है जिसको किसने जॉइंटली, किसका वेंचर है, ये है इसरो का और नासा का। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नासा का और इसरो का। इसरो की जो स्टेब्लिशमेंट हुई थी 1969 में और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु के अंदर। अब आप कमेंट सेक्शन में ये बताइए कि नासा का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है ये भी निसार। अब जो मैड्रिड बुक फेयर है वो मैड्रिड बुक फेयर होगा और उसकी थीम कौन होगा? उसका थीम होगा इंडिया, ठीक है ना। मैड्रिड दो, जो 2025 का जो मैड्रिड इंटरनेशनल बुक फेयर होगा उसकी थीम कौन होगा? इंडिया। वाई इंडिया? क्योंकि जो इंटरनेशनल कोलकाता फेयर हुआ कहाँ पे हुआ है? कोलकाता के अंदर। जो इंटरनेशनल बुक फेयर हुआ है काफी इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे हुआ है? कोलकाता के अंदर हुआ है। कब? अभी जनवरी 23 में, लास्ट मंथ हुआ है। उसकी जो थीम थी क्या था? वो स्पेन, स्पेन कंट्री उसकी थीम थी। इसलिए अब as a gift to India, India को रखेगा थीम कौन? मैड्रिड बुक फेयर, जब 2025 के अंदर होगा। तो काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें ये ईयर भी इंपॉर्टेंट है, कब होगा, ठीक है। और ये इटसेल्फ पीएम नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है इंडिया एनर्जी वीक 2023, कहां पे? बेंगलुरु के अंदर। और कब तक चलेगा ये? 6 से 8 फरवरी तक चलेगा। सो काफी इंपॉर्टेंट है, बेंगलुरु के अंदर इनॉग्रेट किया और किन्होंने? पीएम ने इनवाइट इनॉग्रेट किया है, तो इसकी इंपॉर्टेंस वैसे ही बढ़ जाती है।
ठीक है। उसके बाद जो खेलो इंडिया विंटर गेम्स हैं वो कहाँ पे इनॉग्रेट किए या फिर कहाँ पे होंगे? गुलमर्ग के अंदर होंगे। कहाँ से? कल से ही होंगे वो, 10 से 14 तक चलेंगे, 10 से 14 फरवरी तक चलेगा ये। कहाँ पे? गुलमर्ग के अंदर, जम्मू कश्मीर में। सो ये तो है खेलो इंडिया विंटर गेम्स, लेकिन खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ पे होंगे? वो होने जा रहे हैं मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स। और ये कौन से एडिशन के हैं? फिफ्थ एडिशन के। सो आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि फोर्थ एडिशन कहाँ पे हुआ था, ठीक है। अब देखिए इंडिया की जो जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी है, जो जी ट्वेंटी है कंट्रीज, उनकी प्रेसिडेंसी आज 2023 की, जो नवंबर 2023 तक इंडिया के पास रहेगी, वो किसके पास है? इंडिया के पास है, ठीक है। इंडिया ने किससे ली है वो प्रेसिडेंसी? मतलब 2022 में किसके पास थी? इंडोनेशिया के पास थी, ठीक है। देखिए इसके अंदर अलग-अलग मीटिंग्स होती हैं, तो टूरिज्म वर्किंग ग्रुप है उसकी मीटिंग कहां पे होगी? रन ऑफ कच्छ के अंदर होगी। जैसे ये मीटिंग है ऐसे ही जो एग्रीकल्चर की मीटिंग है ना, एग्रीकल्चर, वो कहां पे हो रही है? चंडीगढ़ के अंदर, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट है रन ऑफ कच्छ में। तो Rann of Kutch important area है क्योंकि वहां पे धोलावीरा एक साइट है इंडस वैली सिविलाइजेशन की, जिसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा मिल चुका है, ठीक है ना। सो काफी इंपॉर्टेंट है ये भी। सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेशनल हेल्थ मिशन के अंडर एक सिकल सेल एनीमिया जो डिजीज होती है, सिकल सेल एनीमिया एक डिजीज है, उसको एलिमिनेट करने का जो डेडलाइन दी है वो है 2047 यानी 2047। और यूनियन बजट के अंदर भी इसको अनाउंस किया है गवर्नमेंट ने। देखिए 2047 ही क्यों? क्योंकि 2047 को इंडिया को 100 साल हो जाएंगे इंडिपेंडेंस हुए, ठीक है ना। और आज से सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस से लेके, मतलब रिपब्लिक से लेके 100 तक ये पीरियड है, ये अमृत काल का पीरियड है, ठीक है ना, अमृत काल। सो इस ड्यूरेशन में जितनी भी चीजें होंगी अमृत काल के रेफरेंस, अमृत काल के अम्ब्रेला के नीचे होंगी। सो काफी इंपॉर्टेंट है नेशनल हेल्थ मिशन, ठीक है। इसके अलावा गवर्नमेंट ने नेशनल हाइड्रोजन मिशन भी लॉन्च किया हुआ है, जिसके अंदर, जिसके अंदर क्या है, जिसके अंदर गवर्नमेंट इंफेसाइज कर रही है हाइड्रोजन की प्रोडक्शन के लिए। देखिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन क्यों प्रोड्यूस कर रही है? क्योंकि हाइड्रोजन रिप्लेस करेगी किसको? जो जितने भी फॉसिल फ्यूल से हम जितना भी पेट्रोलियम या फिर डीजल का यूज करते हैं उससे। तो एचएससी ने एक बार क्वेश्चन पूछा था कि भाई ग्रीन हाइड्रोजन, ब्राउन हाइड्रोजन, ठीक है ना, ब्लैक हाइड्रोजन, इन पे एक क्वेश्चन पूछा था। सो इसकी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, आई होप आपने वो देखी होगी। उसके बाद है सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला, कौन से वाला है ये? थर्टी सिक्स वाला। कहाँ पे इनॉग्रेट हुआ है? एज यूजुअल फरीदाबाद के अंदर ही होता है ये, कब? फरवरी के मंथ में, ठीक है ना। सो ये कोलैबोरेशन होता है किस किस के बीच में? सूरजकुंड मेला अथॉरिटी, हरियाणा टूरिज्म और union ministry of tourism, textile, culture and external affair. So काफी इंपॉर्टेंट है।
देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि आपको ये लग रहा होगा कि ये क्या इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज तक एग्जाम में ऐसा नहीं पूछ सकता भाई कौन सी मिनिस्ट्री ऑर्गेनाइज कराती है, लेकिन इन फ्यूचर एग्जामिनर पूछ सकता है, ठीक है। फरीदाबाद के अंदर, और इन्होंने किस किन्होंने इनॉग्रेट किया है? वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने, ठीक है ना, ना कि प्रेसिडेंट ने, ना कि पीएम ने, ठीक है ना। तो किन्होंने किया है? वाइस प्रेसिडेंट। और अब का जो थीम स्टेट है वो है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, पूरा का पूरा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, क्योंकि गवर्नमेंट जो पीएम मोदी हैं उन्होंने उनकी पॉलिसी है लुक ईस्ट पॉलिसी, ठीक है ना, उसकी वजह से। तो थीम, थीम जो स्टेट है वो है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन। उसके बाद जो थीम कंट्री है वो है एससीओ, एक ऑर्गेनाइजेशन है, एससीओ को थीम कंट्री अब की बार माना गया है। सो पीएम, आप देखिए क्राफ्ट से रिलेटेड है तो क्राफ्ट से रिलेटेड कुछ स्कीम्स हैं, जैसे पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान, ये बजट के अंदर भी इसको बजट में जो अब का बजट था उसमें भी कुछ अमाउंट इसको अलोकेट किया है। अब उसके बाद काफी इंपॉर्टेंट चीज है, देखिए ये जो, ये जो न्यूज है ये एचएससी के ग्रुप सी एग्जाम से लेके ग्रुप ए एग्जाम तक इंपॉर्टेंट है, इवन यूपीएससी के लिए भी इंपॉर्टेंट है ये चीज, ठीक है ना। तो एचएससी डेफिनेटली पूछ सकती है ये चीजें। सो जो लद्दाख की फर्स्ट biodiversity heritage site है वो किसको मिली है? याया तसो को। सो ये एक लेक है लद्दाख के अंदर, यानी जम्मू कश्मीर के अंदर, उसको फर्स्ट साइट किसको मिली है? इसको मिली है, ठीक है। और ये बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट अथॉरिटी और सिक्योर हिमालय प्रोजेक्ट, इन दोनों का ये दोनों ने इनिशिएटिव लिया था तब जाके ये मिली है। और ये जो हेरिटेज साइट्स हैं ये किस बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 के अंदर दी जाती हैं। अक्सर ये चीजें पूछ लेता है एचएससी। एचएससी का एक क्वेश्चन था, उसने पूछा था कि भाई जो Haryana state technical education board है वो किस एक्ट के अंदर बना हुआ है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप ये मत सोचना कि ऐसे क्वेश्चन नहीं है, ऐसे क्वेश्चन पीछे भी पूछे गए हैं और इन फ्यूचर भी पूछे जाएंगे। सो हम देख लेते हैं भाई सिक्योर हिमालय है जो ऑर्गेनाइजेशन है वो, वो एक पार्ट है global partnership for wild life conservation and crime prevention of sustainable development, ठीक है ना, जो जीईएफ के द्वारा चलाया जाता है, ठीक। ये ठीक है, इसको आप निगलेक्ट कर सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन आगे जो मैं कराऊंगा, देखिए biodiversity heritage site है ना, ये एक्ट देख लिया हमने, इसके अंदर पूछ जाते हैं। और अब एट प्रेजेंट 36 साइटें हो चुकी हैं इसको मिलाकर, तो टोटल कितनी साइट्स हैं? 36। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि भाई ये पूछ ले कितनी साइट है, ठीक है। और इससे पहले जो महेंद्रगिरी हिल बायोडाइवर्सिटी साइट है कहाँ पे? उड़ीसा के अंदर, उसको मिला था biodiversity heritage site का टैग, ठीक है। सो हमने देखा 35 थी पहले और अब एक मिला के 36 हो गई है, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट है ये। अब जो नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? चेन्नई के अंदर। और कब एस्टेब्लिश की गई थी? 2000 तीन के अंदर। देखिए बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 में बना और ये कब बनी थी, जो इसकी नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी है 2003 में। तो ये थ्री टीयर स्ट्रक्चर है, नेशनल लेवल पे, स्टेट लेवल पे और लोकल लेवल पे, ठीक है ना। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे थ्री टायर स्ट्रक्चर हमारी जितनी भी लोकल गवर्नमेंट है, जो पंचायत राज है, वो थ्री टीयर है ना, ऐसे ही ये भी थ्री टीयर है, ठीक है। सो सबसे पहली जो biodiversity heritage site थी वो थी नल्लूर तामरेड ग्रोव, कहाँ पे, कर्नाटका के अंदर। और जो इससे पहले जो थर्टी फिफ्थ थी वो थी अरितापट्टी इन मदुरई तमिलनाडु के अंदर। सो काफी इंपॉर्टेंट है ये दोनों, एग्जामिनर पूछ सकता है। देखिए सेक्रेड ग्रोव्स, ग्रोव्स होते हैं जैसे पेड़ पौधे होते हैं, छोटी छोटे छोटे ऐसे पेड़ पौधे होते हैं, ठीक है, जो जो सेक्रेड होते हैं जिनको लोग पूजते हैं, ठीक है ना, एक एंशियंट रिचुअल की तरह है भाई। लोग जो अपनी जो जहां से हमारी हेरिटेज है ना, इंडस वैली सिविलाइजेशन, हम वहां से आज यहां तक आ गए हैं 2023 तक। तो हेरिटेज नहीं बोले हैं। उस टाइम काउ की इंपॉर्टेंस थी, लोग काउ की पूजा करते थे, वो चीज हम आज भी कैरी कर रहे हैं। उस टाइम लोग जो उनके भगवान ये देवी देवता किन्हें मानते थे, अग्नि को मानते थे, पेड़ पौधों को मानते थे, हम आज भी मानते हैं पीपल को और, और इन सब चीजों को। तो ये हमारे हेरिटेज है और इसीलिए animal welfare board of India ने काउ जो 14 फरवरी को काउ हग डे के रूप में मनाने की जो अपनी अपना एक पॉइंट रखा है, ठीक है ना, लोगों से अपील की है। सो काफी बेहतरीन अपील है ये। If people if people are keen to you know वो इसकी तरफ ध्यान देते हैं तो। सो लास्ट की जो एडिशन है वो देख लेते हैं। जैसे अमरकंटक मध्य प्रदेश में, सो ये काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सोन नदी और नर्मदा नदी निकलती है, तो काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। उसके बाद ये चीजें आप देख लीजिए। उसके बाद मैं कुछ biodiversity heritage site चाहता हूं जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के परस्पेक्टिव से, जैसे नल्लूर तमरेड ग्रोव, सो काफी इंपॉर्टेंट है बेंगलुरु में, क्योंकि ये तो फर्स्ट साइट थी, ठीक है ना। उसके बाद ये बाकी की साइट आप देख लीजिए, आप पोज लीजिए और एक बार इनसे गो थ्रू जरूर होना आपने, ठीक है ना, काफी इंपॉर्टेंट है। सो ये जितनी की जितनी साइटें हैं काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए अमीनपुर लेक तेलंगाना के अंदर, ठीक है ना, कि भाई उसने तेल पूरा पूरा तेल डाल लिया। देखिए कई बार कोई एग्जामिनर आप देखते हैं एग्जाम में नई नई चीजें आती हैं, ठीक है ना, नई लेक पूछ लेगा, वो कहाँ से पूछता है, वो यहीं से पूछता है भाई। कहीं कभी नई चीजें हैं, नई जो जनरल अफेयर का ये टॉपिक है जनरल, ठीक है ना, अवेयरनेस का। तो माजुली असम के अंदर ये भी एक हेरिटेज साइट है, ठीक है ना। घरियाल रिहैब सेंटर यूपी के अंदर ये भी एक हेरिटेज साइट है, ठीक है ना। उसके बाद आप ये स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको देखिए, गो थ्रू, ये काफी इंपॉर्टेंट है ये सब, ठीक है। मैं वन बाय वन यहाँ से मैंने ये इधर यहाँ पे रखी है। देखिए यहाँ पे भी सेक्रेड ग्रोव हिमाचल प्रदेश, ये भी एक साइज है, हाई एल्टीट्यूड मेडो हुडन बतौरी, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आ सकती है, ठीक। आप पोज लीजिए, जैसे अमरकंटक मध्य प्रदेश में काफी इंपॉर्टेंट है, मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट करा रहा हूँ। हाजोंग टोर्टोइज लेक असम के अंदर काफी इंपॉर्टेंट, ठीक। उसके बाद ये लास्ट साइट हमने देखी तम, तमिलनाडु के अंदर, और महेंद्रगिरी हिल बायोडाइवर्सिटी उड़ीसा के अंदर। काफी बार ये एग्जामिनर पूछ भी लेता है महेंद्रगिरी हिल कहाँ पे मिलते हैं, उड़ीसा के अंदर, ठीक है ना, काफी इंपॉर्टेंट है। अब हमने देख लिया biodiversity heritage site, total 36 biodiversity heritage site थी। उसके बाद भारत रंग महोत्सव कौन बनाता है, एनएसडी बनाती है, कहाँ पे, न्यू दिल्ली के अंदर। और ये कब से कब तक चलेगा, 14 से 26 फरवरी तक। तो काफी इंपॉर्टेंट है और ये 22वां एडिशन है, ठीक है ना। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, कौन बनाता है, कौन सा एडिशन है और कहाँ पे होगा। एग्जामिनर ये पूछ लेगा नई दिल्ली के अंदर, चेन्नई के अंदर, फरीदाबाद के अंदर, गुड़गांव के अंदर, तो नई दिल्ली के अंदर। उसके बाद देखिए जुपिटर, जो प्लेनेट जुपिटर है उसके अभी जो एस्ट्रोनॉमर्स उन्होंने 12 नए मून्स खोजे हैं, ठीक है, 12 मून, अब इसके साथ उनकी संख्या हो गई है 92। सो काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एचएससी ने एक बार इसी पे एक क्वेश्चन पूछा था कि भाई रिसेंटली एक अर्थ के लाइक कोई प्लेनेट डिस्कवर हुआ है उसके बारे में पूछा था, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। अब हम देख लेते हैं क्या जुपिटर के ऊपर गए जितने भी जितने भी मिशंस हैं उनके क्या-क्या नाम थे। जैसे यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने जुपिटर पर एक, एक भेजा था सैटेलाइट, या आप कह सकते हैं कि वहां पे एक मिशन भेजा था जिसका नाम था जे यू आई सी ई, ठीक है ना। तो आप जे से याद कर सकते हैं, जे से जुपिटर, जे से ज्यूस, ठीक है। नासा का यूरोपा क्लिपर वो भी जुपिटर के, जुपिटर को एक्सप्लोर करने के लिए गया था। और इसी टाइप से मिशन लूसी वो गया था जुपिटर ट्रोजन एस्ट्रॉइड को एक्सप्लोर करने के लिए, ठीक है ना, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही हम देख लेते हैं यूरेनस के पास 27, नेपच्यून के पास 14, मार्स के 2 और अर्थ का एक मून है, ठीक है ना। देखिए ये जो, ये जो इनको सैटेलाइट भी बोल देते हैं, सैटेलाइट बोल देते हैं नेचुरल सैटेलाइट, ठीक है ना, ये नेचुरली पाए जाते हैं, जबकि वीनस और मरकरी पे कोई मून्स नहीं है, ठीक है ना। जो अर्थ का मून है, अर्थ का मून उसको लूना भी बोलते हैं, लूना, ठीक है ना। काफी ज्यादा हॉलीवुड मूवीज में आपने देखा होगा ये। Next is global climate resilience fund. ये पूछ लेगा कि ये किसका इनिशिएटिव है, ये क्लिंटन ग्लोबल इनिशिएटिव और एस ई डब्ल्यू ए ये ऑर्गेनाइजेशन है, इन दोनों ने मिलकर इसको कंटिन्यू किया है और ये फॉर द वुमेन्स के लिए है, ठीक है ना, काफी इंपॉर्टेंट था। अब ये न्यूज आर्टिकल है, एग्जामिनर अक्सर ऐसा पूछता है कि जो ऑस्ट्रेलिया ने ब्रिटिश मोनार्की थी, जो ब्रिटिश मोनार्की के साक्ष्य थे, साक्ष्य कह सकते हैं कि देखिए ऑस्ट्रेलिया भी जो ब्रिटिशर्स हैं उनका एक कॉलोनी रही हुई है, तो कॉलोनी रही हुई है तो उसके बचे हुए साक्ष्य हैं, जैसे इंडिया के अंदर है, मैकलोडगंज, ये सब चीजें हैं, डलहौजी रोड, ये सब चीजें हैं ना। ऐसे ही ऑस्ट्रेलिया ने एक स्टेप उठाया है सोवरेनिटी के लिए, भाई खुद को इन सब चीजों से बाहर निकालना कि हम अब आजाद हैं तो हम लेगेसी को नहीं रखेंगे, पिछली लेगेसी को, ठीक है ना। तो उन्होंने अपने नोट से जो ब्रिटिश मोनार्की है उसके जो जितने भी फोटो या फिर कोई भी उनके रेलिक्स थे उनको रिमूव कर दिया है। सो काफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो हिलेरी क्लिंटन है उसने विजिट किया कहां पे, एलोरा के केव्स में, ग्रीनेश्वर, ग्रीसेनेश्वर टेम्पल के अंदर। सो काफी इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट नहीं है भाई किसने विजिट किया है, ये इंपॉर्टेंट है टेम्पल। ये कहां पे है, औरंगाबाद में। एलोरा केव्स कहां पे है, महाराष्ट्र के अंदर। सो काफी इंपॉर्टेंट है। और जो ये है ग्रीसनेश्वर टेम्पल, ये one of the twelfth Jyotirlinga of the country है। देखिए टोटल ज्योतिर्लिंग है चौसठ, लेकिन इसमें से महाज्योतिर्लिंग जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है या सेक्रेड है, महाज्योतिर्लिंग बोलते हैं, वो है बारह, ठीक है ना। और ये बारहवां ज्योतिर्लिंग है ग्रीनेश्वर, ग्रीसनेश्वर टेम्पल। सो काफी इंपॉर्टेंट है। अब हम देख लेते हैं बारह के बारह ज्योतिर्लिंगा। सबसे पहला जो फर्स्ट ज्योतिर्लिंगा जहां से पिलग्रिमेज स्टार्ट होती है वो है सोमनाथ, ठीक है। कौन सा है, सोमनाथ, कहां पे, गुजरात के अंदर। ये देखिए यहाँ पे सोमनाथ। ऐसे हम देख लेते हैं, एग्जामिनर बिल्कुल डेफिनेटली क्वेश्चन पूछ सकता है। देखिए मैं क्यों करवा रहा हूं ये चीजें, ये जनरल अवेयरनेस की चीजें हैं। अब उन्होंने विजिट किया, इतनी बड़ी पर्सनैलिटी इंडिया के आकर, इंडिया के महाराष्ट्र में आकर विजिट कर रही है एलोरा केव्स के अंदर, तो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है ना ये। सो हम बारह वन बाय वन देखते हैं। सबसे नॉर्दर्न मोस्ट, सबसे नॉर्थ में कौन सी है, केदारनाथ, एक ज्योतिर्लिंग है। सबसे ईस्ट में बैद्यनाथ देवगढ़, कहाँ पे, झारखंड के अंदर। काशी विश्वनाथ यूपी के अंदर। महाकालेश्वर उज्जैन के अंदर। महाकालेश्वर कॉरिडोर भी बनाया है अब पीएम ने, और मतलब गवर्नमेंट एम्फेसाइज कर रही है इसको। ओमकेश्वर मध्य प्रदेश के अंदर। अब उसके अंदर, अब महाराष्ट्र के अंदर त्र्यंबकेश्वर, ग्रीसेश्वर जहां पे वो आई है, और भीमा शेख, ठीक है ना, भीमा शेखर। और सबसे साउदर्न मोस्ट है रामेश्वरम, ठीक है ना। और मल्लिकार्जुन कहाँ पे, आंध्र प्रदेश में। सो हमने देखा। और नागेश्वर यहाँ पे गुजरात के अंदर। सबसे नॉर्दर्न मोस्ट ईस्टर्न देख लिया हमने, बैद्यनाथ देवगढ़ झारखंड में। सबसे साउथ वेस्ट देख लिया और सबसे वेस्ट, वेस्ट में देख लिया। सो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है, सबसे नॉर्थ में, सबसे साउथ में, सबसे ईस्ट में, सबसे वेस्ट में, ठीक है ना। तो काफी इंपॉर्टेंट था, ट्वेल्व के ट्वेल्व ज्योतिर्लिंगा देख लिए हमने। उसके बाद देखिए अभी एक टेस्ट सीरीज शुरू हुई है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच, ठीक है ना। सो काफी इंपॉर्टेंट है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच, और इस टेस्ट सीरीज का नाम है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी सीरीज, ठीक है ना।
Border Gavaskar trophy series. अब इसका नाम ऐसा क्यों है? क्योंकि ये फॉर्मर कैप्टन्स के ऊपर ये नाम लिखा गया है, ऑस्ट्रेलिया के एलन बॉर्डर और इंडिया के सुनील गावस्कर, काफी इंपॉर्टेंट है। और जो रिकॉर्ड ब्रेक परफॉर्मेंस किसके नाम है बैटिंग में, वो है सचिन तेंदुलकर के नाम, और बॉलिंग में वो है हरभजन सिंह के नाम। सो काफी इंपॉर्टेंट है, ये आप देख लीजिए डिटेल अब तक क्या परफॉर्मेंस रही है। सो काफी इंपॉर्टेंट ये न्यूज आर्टिकल थे। आई होप आपने चीजें सीखी होगी और जब एग्जाम्स में आएंगे तो you will feel very thankful. देखिए इसमें जो चीजें करवाई है मैंने side by side, current affair के इवेंट्स तो करवाई ही करवाई, उसके साइड में जो एडिशनल इंफॉर्मेशन दी है वो पार्ट है जनरल अवेयरनेस का। ठीक है, हम इस पे थोड़ी सी बात करते हैं। देखिए एक होती है जीके, एक होती है जनरल अवेयरनेस। अवेयरनेस का मतलब क्या है? जो करंट में चीज चल रहा है उसी से मिलती जुलती, आप अवेयर हैं या नहीं, अवेयर से मिलके बना। जब भी आप एचएससी का सिलेबस देखेंगे तो उसमें जनरल अवेयरनेस आता है, ठीक है ना, एचएससी का सिलेबस में, ना कि जनरल नॉलेज आता है। और जीके का मतलब क्या है कि इतने फैक्ट्स पड़े हैं ना, उनको आप याद करते रहिए, ठीक है। जैसे रिसेंटली कोई चीज हुई, जैसे, अ, मिथाइल आइसोसाइनाइड की जो ट्रेजेडी थी, ठीक है ना, उसके, उसके बारे में अभी जो फंड है या लोगों को उसका, उसका जो पैसा वो मिलना था वो नहीं मिला, तो मतलब जो भी चीजें रिसेंटली न्यूज में है ना, उससे रिलेटेड जो भी बेसिक या जो भी फैक्ट्स हैं उनको हम जनरल अवेयरनेस बोलते हैं। सो ये पार्ट था जनरल अवेयरनेस का, सो काफी इंपॉर्टेंट था। आई होप आपने लेक्चर को एंजॉय किया होगा और आपने नई चीजें सीखी होगी। So thanks for watching and keep learning buddies.